गला जो नारीयल पानी देकरन जा रही हैँ, असी सारे जान की नारीयल पानी सढ़ी शेधले बहुत अच्छा होंदा丸ैंद पर आज दी वीबिच में गल करन जा रही है कि ना चार लोकानु में नारीयल पानी बिलकुल भी नहीं पेंना चाहिएँ सब तो पहले तेदे गुणा दिगाल कर लेए ता तेर सारे गुणा दिनाल पर पूरा है इसे विच विटामिन सी, कैल्शियम, मैगनीशियम, पोटाशियम बहुत चंगी मात्रा विच होंदा है हुँ तुसी सोचोगी अगर इन्नी अच्छी है चीज है ता आखिर केडियों चार लोकां दी कैटेगरी है जिनानो नारियल पाणी नहीं पीना चाहिए ते उनानो जो है नारियल पाणी पी के नुकसान भी हो सागद है संहें हाये है देखो ऐखेए हो चंगी चीज ही है उसा वी इक नेगतिव पॉझीज है यानि क्याँटिटी करेगरहे है तुसी किना इंटेक कर रहे हो और दूसरा तो आड़ी health condition से उपपर भी depend कारदा है कि तुसी तो आड़ी health condition की चाल गई है की तो आड़ी चीज खानी चाहे दिया या नहीं खानी चाहे दिया तो नारिल पानी जिना नो नहीं पीना चाहे दा इस category वीच सब तो पहला है जी high BP वाले patient वैसे ता इस विच potassium और magnesium दी मात्रा बहुत अच्छी होन कारे के जड़ा साड़ा high BP है उसनों lower side ते लेके आन देविच help कार दा ते फिर आखिर पीना क्यों नहीं चाहे दा high BP वीच हो इसलही क्योंकि अक्सर जड़े high BP वीच पेशेंट हों देने उन्हानों गोली लगी हों दी है और अपनी जो है अपने डॉक्टर दी सला थे जरूर लेनी चाहे दी है ते अपना जड़ा BPS रेगुलर चेक भी कार दे रहना चाहे रहा है ताकि उसे हिसाब ना तुसी अपनी डाइट जो है मैनेज कार सको अगली में गल करना चाहूंगी जिनादी केड़नी दू लेके कोई problem चाल रही है क्योंकि जिवें के मैं गल किती है नारहील पानी दे विच पोटाशियू बहुत चंगी ज़्यादा मात्रा विच होनदा है ते साभी किडमी जो है जड़े नॉर्मल परसन होन दे है उ इनने ज़ादे जड़ा पोटाशियू है उसों फिल्टर कार लें दी है साभी किडमी पहला ही कोई प्रॉब्लम दे वीच चाल रही है कोई किड्मी दा डिसीज चाल वहाई था उत्थे एन्ना जादा पोटाशियम किड्मी जो है फिल्टर नहीं कर पान दी है ते इते किड्मी पेशन नूँ प्रॉब्लम जो है ज्यादा वद साग दी है तो इसले जिनानों भी क नारियल पानी नहीं पीना चाहिए क्योंकि इज़ा ग्लाइसमिक इंडेक्स बहुत जादा है ते काम्स भी बहुत जादा ने एकदम जो है ब्लड शुगर लेवल बद सागदा बहुत जादा इसलिए तुसी डॉक्टर दी सलाह जरूर लेनी है कि तुसी किना नारियल पान पी सागदे हो अगर तुसी पीना चाहिए हो अदरवाइस तो आनुए स्किप्ट जरूर करना चाहिए है जुमें कि मैं गलकेती है ग्लाइसमिक इंडेक्स बहुत जादा है और नाल इनाली स्विच काब्स भी एकदम बहुत जादा तो आडे ब्लड बीच पहुंच देने इसनाल ब्लड शिगर लेवल एकदम हाई हो जाता है जिनननों इलर्जी है कि से भी तरहां दी खारिश दी कोई प्रॉब्लम चाल रही है या कोई पुराने इसकिन इंफैक्शन चाल रही है जलन या बॉड़ी तो और रेडने स्विच दी प्रॉब्लम है उनननु भी नारि चाहे हो नाच्रोल ही होवे चाहे हो फ्रूट ही होवे कोई पर अगर हो बहुत जादा मिठा फ्रूट है उसा इंटेक तो आनू टाइमली जरूर कटा देना चाहिदा है नेता जिननी मिठी चीजां तुसी खान दे रहोगे तुसी ना लगर दवाई भी खा रहे हो तो पूर कर लेना चाहिदा है आज दी वीडियो वदिया लगी है ता इसनों लाइक एंट शियर जरूर कर देना कमेंट करके भी अपने विचार सांजे करना हुन तक पेज नूँ फॉलो नहीं किता है तो फॉलो कर दो यूट्यूब चानल हेल्थ अडवाईस विधर जोत कॉन सब्सक्राइब नहीं किता है तो फटा फट सब्सक्राइब भी का दियो मिलांगे जल्दी ही सहतना जोड़ी हो और खास जानकारी दिनार फिलहाली दियो जी इजाज़त सास्रीकाल